प्रधान मंत्री को ये भी समझना चाहिए कि 370 को बात करते हैं कोई भी देश का सांसत जानी सकता स्री नगर को भी भी अभी इंटरनेट बंध है क्या बात करने प्रधान मंत्री इतने लोग जेल में हैं इंडियन एक्सप्रस दे रिपोर्ट किया कि एक शक्स को जिस पर वहां की सरकार ने पकड़कर आगरा की जेल में डाल दिया था पीएसे लगा दिया था उसकी लाश उसके बेटे के हवाले कर दी आपने उस पर कोई गुना नहीं था बेटा जाते हैं कि जो जो उसकी लाश ल नहीं है हमने कहा कि सुप्रीम कोट सुप्रीम है मगर इंफैलेबल नहीं है और हकीकत में यह है प्रधान मंत्री जी कि छे डिसंबर को उस मस्जिद को शहीद किया गया था अगर मस्जिद शहीद नहीं होती तो क्या यह फैसल आता था प्रधान मंत्री जी यह हिस्टॉरिक की मौत को जो बिजनोर का रहने वाला था वो बच्चा गरीब बच्चा अपने आई एस की तैयारी में लगावा था घर से निकाई उसको पॉलिस पकड़ती है और ले जाकर दूसरे महले से उसकी लाश निकलती है उसके सीने में गोली मार दिये उसकी माँ आज तक रो रही है कि मेरा बच्चा टाइम टेबल बता कर सारी दून्यों को बता रही है मेरे बेटे का टाइम टेबल था हम उम्मीद कर रहे थे कि प्रधान मंत्री कंडेम करेंगे अनस हुसैन की जो अपने साथ महीने के बच्चे के लिए दूद लाने के लिए निकला उसके बाई आँक में आइनक लग गई उसके बाप के सामें हम उम्मीद कर रहे थे कि प्रधान मंत्री नूर मुहम्मद जो मुझफर नगर का है उसको गोली मार दी गई हम उम्मीद कर रहे थे कि प्रधान मंत्री वो आठ साला बच्चा सगीर जो आपके कॉंसिंसी का है वहाँ पर एक पीसफु मंत्री हैं और जो लोग मरने वाले हैं वो भी हिंदुस्तानी हैं वो कोई पड़ोसी मुलक के नहीं है कंडेम करिए वाइलेंस को मगर देश के पथान मंत्री जाने कि वहाँ पर क्या जोरत थी वहाँ पर जाकर उखसाता है लोगों को और पधान मंत्री कुछ नहीं बोलेंगे इस पर लेकिन एने चार्सी अपना काम करेगा मर जो सरकार है सरकार का का काम नहीं है सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि इतने अठारा लोग पॉलिस उसको तोड़ दिया गया मस्जिद के कैमरा उसको तोड़ा गया आर एफ और पॉलिस निकलती है मुस्लिम महलों में और जो गाड़ी घर के साम में खड़े उसके शीशों को तोड़ती है इस सब के लिए एक इंडिपेंडेंट इंक्वाइरी की जरुरुत है यह हम प्रधा मंत्री जामे मिलिया में दिल्ली पॉलिस जो आपके महतेद आती है मिनाजुद्दीन के एक आँख को साहिक कर दिया जो लाइबररी में बाट कर पड़ रहा था अलीकल मुस्लिमिनिस्टी के बच्चा उसका हाथ कड़ गया हॉस्टिल में गुसकर जामिया के बच्चियों क बच्चियों को मारा और पीटा गया क्या ये वाइलेंस की प्रदान मंत्री को फिकर नहीं है कौन करेगा फिकर अगर प्रदान मंत्री ना करें मुझे एक्तियार है अपने प्रदान मंत्री से पूछने का और देश जानना चाहता है कि प्रदान मंत्री इस वाइलेंस को करेंगे या कामोज बैटे रहेंगे